अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, दो तीन दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मेरी ना तबीयत ख़राब हो गई थी, गले में हो रहा था बहुत ज़्यादा दर्द, तो इस चक्कर में मैं वीडियो कोई भी नहीं बना पाया। साथ ही में जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी जो चलती हैं वहाँ ना वहाँ की कॉल में ले पाया था, क्योंकि गले में काफ़ी ज़्यादा दर्द था और बदन ना ऐसा लग रहा था कि बस लेटा रहूँ, सोता रहूँ। तो अभी फ़िलहाल अल्लाह के करम से सही है, हल्का हल्का दर्द है, लेकिन मैं आराम से जो है वीडियो बना सकता हूँ। और हमारे ना एक सब्सक्राइबर आए थे जिनको मैंने काम सिखाया था, वो हमारी बुटीक पे भी आए थे और मैंने उनको काम भी सिखाया था कनाडा से। तो वो अपने साथ एक दो सूट लेके आए, कह रहे मैं यहाँ पर आई हूँ तो यहाँ कुछ सूट पहनने के लिए नहीं है, तो आप मास्टर जी मेरे बना दीजिए। वैसे तो मैं बुटीक बंद कर चुका हूँ, लेकिन अब वो इतनी रिक्वेस्ट कर रहे थे तो मुझे उनके कपड़े लेने पड़े। तो अभी फिलहाल ना उनके कपड़े में अस्तर लेके आया हूँ, तो मैं आपको अभी अस्तर दिखाता हूँ कि हमारे यहाँ पे किस तरीके के अस्तर मिलते हैं। आप उस अस्तर को देखो और इस वीडियो में हम क्या सिखाएंगे वो भी आपको पता चलेगा। तो ये भी हम सिखाएंगे और कुछ नई तरीके की वीडियो बना रहा हूँ। सोच रहा हूँ एक छोटा सा मिनी ब्लॉग हो जाए इसी में, उसके बाद जो भी चीज़ हमें सिखानी वो भी हम आपको सिखा रहे हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पहले कि कैसी लाइनिंग होती है, आपको कौन सी लाइनिंग लगानी चाहिए, जिससे कि आपको पता रहेगा कि हाँ ये लाइनिंग से एक अच्छी गेटअप आती है। तो मैं आपको बैक कैमरे से अब दिखाता हूँ। दोस्तों ये देखो कमरे की अभी हालत ऐसी है, जारा आएगी तब करेगी। यहाँ पे देखो बच्चे कपड़े वगैरह रखे हैं सब ऐसी। और यहाँ पे देखो ये कनाडा से आए थे तो ये सूट दे गए आप देखो। और बड़े भाई हैं वो नमाज़ पढ़ने के लिए गए, वो नमाज़ पढ़ के आएंगे। मैं भी जब तक तैयार हो जाता हूँ उसके बाद जो है वीडियो शूट करूँगा और आज ही अपलोड कर दूंगा। ये देख रहे हैं आप, ये बॉर्डर वाला सूट है और प्लेन है, बाकी ऊपर कोई भी गले पे कढ़ाई नहीं है। और ये शायद आप बताना कौन सा कपड़ा है, ये चंदेरी कपड़ा है। इसमें हम जो लाइनिंग लगा रहे हैं दोस्तों, ये लाइनिंग है, ये है कैमरिक लाइनिंग। आप कभी भी कभी भी लगाओ ना अपने अस्तर या सूट में कोई भी लाइनिंग लगाओ तो इस तरीके की लाइनिंग लगाओ। ये कैमरिक लाइनिंग होती है, देखो ये देख रहे हैं कैमरिक लाइनिंग होती है। इसका ना धोने का चक्कर होता है ना इसका कलर निकलता है। और इसका जो अर्ज है ना, ये देखिए दोस्तों अर्ज दिखाता हूँ। यहाँ से अर्ज देखोगे हम, तकरीबन ही अर्ज है दोस्तों चौवन इंच का। तो बहुत आराम से दोस्तों इसमें आगे पीछे का फ्रंट निकल जाता है एक ही अर्ज में। तो कम जो है अगर हल्का साइज है तो इसमें कम अस्तर लगता है। और ये लाइनिंग आती है साठ रुपये मीटर की। अब मैं पहले लेता था पैंतीस रुपये में, अब साठ हो गया क्योंकि महंगाई के साथ कपड़े का रेट भी बढ़ रहा है। अब देखिए मैं आपको दूसरा सूट दिखाता हूँ। इस कपड़े को आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर इस पे गले पे कढ़ाई हो रखी है, देखो गले पे यहाँ पे कढ़ाई है और नीचे की तरफ में यहाँ पे बॉर्डर है। लेकिन दोस्तों इसमें ना कभी कैमरिक में भी ऐसा नहीं होता कि हमेशा आपको अस्तर सेम मिल जाएगा। इसके अंदर देखो ये कप, ये लेके आया हूँ मैं क्योंकि अच्छी लाइनिंग हमें लगानी, तो ना ये चॉकलेटी में शायद आपको कैमरे में नहीं दिखता होगा। इसको तो मैं लगा दूंगा प्लाजो में, ये थोड़ा मैच कर रहा है, इसको हम लगा देंगे कमीज में। तो ये कपड़े पे लगने के बाद ना इसकी गेटअप ऐसी रहती है, सालों साल आप कपड़े को रखेंगे ना तो भी आपकी कभी भी गड़बड़ नहीं होगी। तो मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूंगा कि ये देख लो आप, इस तरीके की कैमरिक लाइनिंग होती है। इसमें आपका बयालीस इंच अर्ज से लेके साठ इंच अर्ज तक आता है, ठीक है। तो ये वाला जो अर्ज है दोस्तों ये है बयालीस इंच। इससे पहले आपको दिखाया था वो था आपका करीब चौवन इंच। और ये देखो ये एक सूट यहाँ पर मैं कटिंग कर रहा हूँ, ये घर का ही है। इसका दोस्तों जो पना है, यानी इसका जो अर्ज है, ये है तकरीबन मेरा इसका अट्ठावन इंच, और ये मेरे को लेनी थी सवा दो मीटर, लेकिन जब मेरा यहाँ पर मैंने देखा इसका अर्ज इतना है तो मैंने अपनी कमीज़ की लंबाई के हिसाब से ले लिया। कमीज़ की लंबाई है चालीस, तो मैंने इसे कटवा लिया दोस्तों एक मीटर। तो एक मीटर में आराम से इसकी कमीज़ बन जाएगी। तो ये फ़ायदा होता है कैमरिक लाइनिंग का, महंगा होता है लेकिन आपका डबल अगर बड़ा जाता है तो डबल में ही काम हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप कैमरिक लाइनिंग लगाएं, सबसे बढ़िया रहेगा। अब दोस्तों देखो मेरी भी हालत कुछ ऐसी हो रही क्योंकि अभी लाइनिंग लेके आया था बाहर से। अब मैं फटाफट से जो है कपड़े वगैरह चेंज करता हूँ और उसके बाद जो है वीडियो बनाने के लिए जाते हैं, क्योंकि वीडियो मुझे आज अपलोड करनी है, क्योंकि तबीयत ख़राब थी इस वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रहा था, वरना आपने देखा होगा कि एक दिन छोड़ के मेरी वीडियो रेगुलर आ रही है। तो अभी फटाफट से जो है हम तैयार हो लेते हैं, फिर जाते हैं और भाई भी नमाज़ पढ़ के जब तक आ जाएंगे उसके बाद हम वीडियो शूट करते हैं। दोस्तों अब आ गया हूँ मैं अपने जो स्टूडियो है ना, जहाँ पे हम वीडियो बनाते हैं वहाँ पर। देखो मैं एक चीज़ यहाँ पे दिखा देता हूँ आप लोगों को। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो अलमारी है ना, ये छोटे भाई इसी कमरे में सोता है, यहाँ पे लगा था कंप्यूटर, तो हमने कंप्यूटर को यहाँ से हटा दिया, वो बड़े कमरे में हमने शिफ्ट कर दिया। यहाँ पे डमी है हमारी, और यहाँ पे हमारे जो बटन है, golden play silver play button है। यहाँ पे है काउंटर, और ताहिर भाई आ चुके हैं नमाज़ पढ़ के, तो हम वीडियो शूट करेंगे। यहाँ पे हमारी जो है जैक मशीन, और यहाँ पे हमारी ओवरलॉक मशीन, ठीक है। इस मशीन में ऑयल कैसे चेंज करते हैं इसके ऊपर अभी रिसेंटली एक वीडियो अपलोड करिए, आप देख लेना। तो ये हमारे को स्पेस मिलता है। तो दोस्तों ये स्पेस है, और देखो लाइट है कुछ हमने इस तरीके से लगाई हुई है। ये देखो यहाँ पे फ्लिकर कर दिया ना लाइट, ज़्यादा रोशनी में ऐसे ही करती हो। यहाँ पे देखो बिस्तर ऊपर रख दिया अलमारी के ऊपर, क्योंकि एडजस्ट करना पड़ता है जगह की कमी की वजह से। सोच रहे हैं कि अगर कभी मतलब हमें, क्योंकि भाई की जब शादी होगी तो हटाना पड़ेगा यहाँ से। ये देखो सब इस जगह पर हमने यहाँ पे एसी है, और इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे स्पीकर वगैरह लगा हुआ है। तो ये हमारा एक छोटा सा स्टूडियो है, और यहाँ पर हम वीडियो शूट करते हैं। चाचा भी इसी में वीडियो शूट करते हैं अपने चैनल के लिए, मैं भी इसी में शूट करता हूँ। और आज की जो वीडियो है इसके अंदर जो मैं आपको बताऊँगा ना, एक ऐसे ऑल्ट्रेशन के बारे में। सबसे पहले दरवाज़ा बंद कर देते हैं, बाहर की आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि ये जो है ना सबसे टॉप फ्लोर है हमारा, सबसे टॉप फ्लोर है, और उसके ऊपर हम वीडियो बनाते हैं तो नीचे की ज़्यादा आवाज़ें नहीं आती। लेकिन सर्दियों के टाइम क्या होता है दोस्तों, सब चीज़ें बिल्कुल शांत शांत होती है, तो नीचे कोई सब्जी वाला आवाज़ भी दे रहा है तो भी ऊपर आवाज़ आ जाती है। तो आज की जो वीडियो है ना, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अल्ट्रेशन, ऐसे अल्ट्रेशन के बारे में जिस ज़्यादातर लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। यहाँ तक कि जो लोग मेरे पास काम सीखते हैं ना, उनको भी मैं ये चीज़ हर एक बार समझाता हूँ, उनको भी किसी को समझ में आता है, किसी को दिक्कत होती है। तो आज मैं वही अल्ट्रेशन आपकी सॉल्व करने वाला हूँ। अल्ट्रेशन क्या है दोस्तों, काफ़ी लोग पैंट्स बनाते हैं, जिस तरीके से मैंने कटिंग आपको सिखाई है, उनकी पैंट क्या होती है। अब जैसे देखो दोस्तों, ये तो मेरा पजामा है, यहाँ की क्रीज सेंटर में होनी चाहिए, लेकिन ये साइड में चली गई। ऐसे क्या होता है, उनकी एक क्रीज होती है ना, वो ऐसे आनी चाहिए पैंट की, वो इनकी घूम के इधर चली जाती है। इधर जाने का रीज़न क्या है, जो कि मैंने नोट किया है दोस्तों, वो यहाँ पे आप देख रहे हो हिप के पास ये वाला जो घेरा होता है, जैसे मेरा घेरा है, ये घेरा जब ज़्यादा लूज हो जाता है ना, तो ये हिस्सा ना आपका हल्का सा ऐसे घूम जाता है इस तरीके से। तो ये जो आपकी जो सिलाई है ना साइड वाली, वो इधर आ जाती है। ये मैंने नोट करा है क्योंकि घुटने की तरफ से थोड़ी फिटिंग होती है, ऊपर से या घुटने से भी हल्की लूज़ होती है। तो इस घेरे को कैसे एडजस्ट करना है, असल में कितना आपका घेरा होना चाहिए, ये मैं पूरी डिटेल इसमें देने वाला हूँ। घेरा कम और ज़्यादा कहाँ से होता है ये भी आपको इसमें बताने वाला हूँ। वैसे तो वीडियो मैंने पहले भी बहुत बनाई है, अब हमारे दो चैनल हैं, इस पर इतनी वीडियो है कि आपको वो शायद मिले या ना मिले। तो मैं फटाफट से ना एक पेपर पे इसका पूरा निशान लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा कि आप इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो ये अल्ट्रेशन आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये चीज़ मैंने नोट करी है घेरे की वजह से ही होती है। तो चलिए फटाफट से जो है मैं एक इस पर कटिंग कर लेता हूँ पेपर पे और आपको अल्ट्रेशन ख़त्म करने का तरीका सिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर जो है इसको कटिंग कर लिया। ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा और ये हमारा बैक वाला हिस्सा, ठीक है। और फ्रंट से बैक बड़ा कटिंग होता है तो मैंने यहाँ पे मार्क लगा दिया जिससे कि आप इजी देख पाओ। अब यहाँ पे देखिए हम इसको इस तरीके से रख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है हमारी जितनी मोरी होती है, हम यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, इस सेफ पट्टी की मदद से जो है इसे कटिंग करते हैं। कटिंग करने के लिए क्या करते हैं, ये वाली जो साइड होती है सीधी होती है बिल्कुल, ठीक है। इसको हम इस तरीके से सेंटर मिलाते हैं और जब हम ये लाइन खींच लेते हैं तो ये लाइन खींच लेने के बाद कभी भी आपकी ये अल्ट्रेशन नहीं आएगी कि आपकी जो सेंटर सिलाई है पैंट की वो साइड में आ जाए, मतलब कि यानी कि जो आपकी साइड वाली सिलाई होती है वो सेंटर में आ जाए। तो ये क्यों होती है, इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों हम एक कॉटन का कपड़ा ऐसा बताते हैं जिसमें काफ़ी लोग जो लाइनिंग नहीं लगाते हैं, तो होता क्या है वो वॉश होने के बाद ना आपकी उसकी तार उल, उल, मतलब उल्टी सीधी हो जाती है, तो वो वाला कपड़ा घूम जाता है। एक तो वो रीज़न होता है कपड़े के अंदर, लेकिन जिसका कपड़ा भी सही है, लाइनिंग भी लगाई है, फिर भी ऐसा होता है, तो उसका रीज़न क्या होता है दोस्तों, जो अभी आपको मैंने दिखाया, इधर देखें, यहाँ पे जो हमारा घेरा होता है ये वाली साइड का, ये घेरा जो होता है इसको हमें देखना होता है। अच्छा घेरा कैसे रखा जाता है, अब जैसे कि मान लीजिए मेरी ये हिप्स है, ठीक है, यहाँ पे हिप के पास हम इस तरीके से नापते हैं। यहाँ पे दोस्तों कितना आ रहा है मेरा, ये आ रहा है फोर्टी थ्री इंच, तो अब फोर्टी थ्री इंच हो गया। अब दोस्तों तकरीबन इससे आपको कितना एक्स्ट्रा लेना है ये चीज़ नाप लें, इसे कहते हैं घेरा। अब मैं फोर्टी सिक्स से एक्स्ट्रा नापता हूँ, मान लीजिए मेरा यहाँ पे अड़तालीस इंच हो गया। अब मुझे लगता है अड़तालीस इंच कंफर्टेबल रहेगा, क्योंकि देखो अभी इंची टेप पे ध्यान से देखना, अब मैं नीचे बैठ रहा हूँ, अब ये देखो ये बैठ रहा हूँ ना, ये देखो इंची टेप यही है और ये देखो इंची टेप कहाँ आ गया, ठीक है। ये बैठने के बाद इस तरीके से आ गया, यानी कि जो हिप्स होती है ना ये हिस्सा फैलता है। ये देखो मैंने अड़तालीस पे पकड़ा हुआ, अब मैं बैठ रहा हूँ, ये देखो ये हिस्सा इतना फैल गया। इससे अंदाज़ा लगा सकते हो आपको कितने घेरे की ज़रूरत है। लेकिन हमारे यहाँ पे जो लेडीज़ होती हैं उनको क्या है कि काफ़ी लेडीज़ हमें कहती हैं कि सर हमें ना नीचे आल्टी पाल्टी मार के बैठना होता है इस तरीके से। देखिए मैं बताता हूँ ऐसे तो होता क्या है दोस्तों, ध्यान से देखना, दो तीन चीज़ें यहाँ पर। अब मेरा ये लूज़ पजामा है, ठीक है, मैं इसको ऐसे बैठूंगा, पहले तो इसे मैं सेट कर लेता हूँ। अब मैं इसे बैठूंगा, देखना इस जगह पे ध्यान देना ये ऊपर कैसे चढ़ेगा। ये देखो यहाँ पे जोर पड़ रहा है, अब जब हम करेंगे तो यहाँ पे अजीब लगेगा, हम हल्का सा ऐसे खींच लेते हैं, नहीं तो ज़्यादातर जो टाइट होती है ना वो ऑटोमेटिक आपके ऐसे खींचती है, यानी कि ये चढ़ती है।
तो यहाँ पर लेडीज़ क्या करती है, इसको ज़्यादा लूज़ बनाती हैं कि वो नीचे आल्टी पाल्टी मार के आराम से बैठ जाएँ। लेकिन दोस्तों सामने दिखाऊं, दोस्तों होता क्या है, पैंट के अंदर सिर्फ और सिर्फ आप एक स्टूल में बैठ सकते हो। जैसे ये स्टूल देख रहे हो, बस इस स्टूल में बैठ सकते हो, ये होती है पैंट। लेकिन हमारे यहाँ जो लेडीज़ से गलती करती है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो पैंट को आप पहले समझो, पैंट कहते किसे हैं। तो ये चीज़ आपने समझ ली, पैंट कहते किसे हैं। तो ये जो घेरा मैंने आपको बताया ना, अब जैसे मेरा अड़तालीस इंच का घेरा कंफर्टेबल है, इससे ज़्यादा घेरा रखूँगा तो ये वाली साइड में एक तो कान निकलेगा, ठीक है। दूसरी बात, जब ये ज़्यादा लूज होगा ना, ये हिस्सा आपका ऐसे घूम जाएगा, ठीक है, इस तरीके से घूम जाएगा। तो साइड वाली जैसे मान लो क्रीज मेरी साइड की सिलाई है, ज़्यादा घेरे होने की वजह से ये इस तरीके से घूम जाएगा। जैसे कि ये क्रीज मेरी आनी चाहिए सेंटर में, लेकिन ज़्यादा घेरा है तो मेरी साइड में चली गई। तो ये मेरी सलवार है, जेंट्स में इसी तरीके से चलती है, लेकिन लेडीज़ों में जो पैंट बनती है उसकी क्रीज बिल्कुल सीधी आनी चाहिए। तो ये घेरे की वजह होती है, जो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि नीचे बैठते वक्त हमारी हिप फैलती है तो कितना घेरा आपको रखना चाहिए। तो ये चीज़ नोट कर लेना। अगर कोई लेडीज़ आपके पास ऐसे सिलवाने आती है, आपकी बुटीक है, जो ये कहती है कि सर हमें मतलब हमें इस तरीके का पीस बना के दो, खड़े हो जाएँ तो कान ना निकले, बैठ जाएँ तो कंफर्टेबल हो, नीचे बैठने कोई दिक्कत ना हो, तो दोस्तों वो स्ट्रेचेबल कपड़े में ही सिर्फ हो सकता है, नॉर्मल कपड़े में नहीं होगा। ये चीज़ मना कर दूँ, मेरे पास भी ऐसे कस्टमर आते थे। अब हम आते हैं दोस्तों घेरा कम कैसे करें। जैसे मैंने आपको कटिंग सिखाई है, मेरी यूट्यूब पे दुनिया भर की आपको Pantcutting मिल जाएगी, जो इसी तरीके से मैं सिखाता हूँ। यहाँ पे घेरा था हमारा अड़तालीस। अब अड़तालीस को दोस्तों हमें तैयार रखना है, कैसे रखेंगे। फ्रंट वाला पल्ला तो हमने रख लिया, देखिए हम इसको रखते हैं, फ्रंट पल्ला नापते हैं कितना आ रहा है दोस्तों। यहाँ से तकरीबन आप आठ इंच के आसपास नाप लो, क्योंकि ये जो सीधी लाइन है यही घेरा है। यहाँ से हम इसको नाप लेते हैं, ये आ रहा है दोस्तों मान लीजिए साढ़े बारह रख लेते हैं, तो साढ़े बारह में से आधा इंच का मार्जिन तो आपका यहाँ जाएगा ही जाएगा, ठीक है, आधा इंच का इधर जाएगा। इसको टोटल नापते हैं दोस्तों कितना हो गया, साढ़े ग्यारह, और ये अभी सिंगल पल्ला डबल होगा, तो साढ़े ग्यारह इसको हम प्लस कर देते हैं दोबारा से साढ़े ग्यारह से, टोटल में ही हो गया दोस्तों आपका तेईस इंच। इसको ध्यान रखना है। ये हो गया आपका फ्रंट का, ठीक है, फ्रंट ये आपका तेईस हो गया। अब यहाँ पे हम बना लेते हैं बैक का। अब बैक का दोस्तों हम नापते हैं तो यहाँ भी आपका आधा इंच का मार्जिन जाएगा, आधा इंच का हमें यहाँ भी छोड़ना पड़ेगा। इसको नापते हैं दोस्तों, यहाँ पे कितना आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है साढ़े तेरह इंच, ठीक है। साढ़े तेरह को हम दो जगह लिखते हैं, प्लस साढ़े तेरह, तेरह तेरह छब्बीस सत्ताईस, ठीक है। हमारा टोटल जो घेरा निकल के आया वो ये निकल के आया फ्रंट का तेईस, आगे का या बैक का सत्ताईस। तो यहाँ पर हम सत्ताईस तेईस इसको हम जोड़ते हैं, सात और तीन दस, ठीक है, और एक हासिल गया यहाँ पे हमारा टोटल पचास, यानी कि पचास इंच का हमारा घेरा बन के आएगा, ठीक है। लास्टिक लग के, बेल्ट लग के, सब कुछ लगने के बाद हमारा घेरा पचास आएगा। हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए अड़तालीस, अड़तालीस चाहिए तो हमें टोटल में दो इंच कम करना है। दो इंच कम करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इंची टेप रखूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हमें सिर्फ बैक वाली साइड से दो इंच कम करना है, तो एक इंच पे इस तरीके से निशान लगा दो, यानी जितना कम करना है टोटल में उसका हाफ ऐसे लगा दो। अगर आपको लगता है ज़्यादा करना है तो आप फ्रंट वाली साइड से भी ना थोड़ा सा कम कर सकते हो, ठीक है। इसका क्लोज एरिया इधर आ जाएगा, लेकिन हमेशा आप बैक साइड से करो। मैं आपको राय दूंगा कि बैक साइड से घेरे को कम करो। अब दोस्तों यहाँ पे बैक जितना उठाए उतना उठे रहने दो, बस आपको इस तरीके से निशान लगाना है। और ये वाली जो साइड है इसमें इस तरीके से इसको गोलाई दे देनी है। अब दोस्तों यहाँ पे हम इसको कटिंग कर लेते हैं। देखिए यहाँ कटिंग कर लेंगे, ये घेरा आपका उतना तैयार आएगा। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपको घेरा बढ़ाना होगा तो आप बैक साइड में आगे की तरफ बढ़ा दो, यहाँ से आपका घेरा बढ़ जाएगा। बैक आपको कितनी उठा के रखनी है, पहले आपको निशान लगाना है, ये तो मैंने कटिंग करके आपको समझाया है, लेकिन आपको बैक कितनी उठानी है वो चीज़ आपको खुद अपने हिसाब से देखनी पड़ेगी। जब आप पूरा निशान लगा लोगे तो वहीं से आप बैक पल्ले को उठाना। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारी जो ये साइड होती है ना, यहाँ से हमारी लास्टिक इधर आती है, क्योंकि हमारा ये पेट आ जाता है। किसी किसी की आदत होती है ऊपर चढ़ा के बांधते हैं तो उनका आसन टाइट हो जाता है। तो यहाँ पे हमेशा हम इसके हिसाब से बनाते हैं। 98% लोग यहीं बांधते हैं, लेकिन 1% 2% ऐसे होते हैं जो ऊपर करके आसन को बांधते हैं, तो वो पैंट नहीं पहनते, वो अपनी तरफ से एडजस्ट करते हैं। पैंट का मतलब यही है कि यहीं पे आके रुकेगी, जो आपके लास्टिक वाला हिस्सा होता है, ये हड्डी है ना, यहीं पे आके रुकेगी आपकी लास्टिक। अब बैक में आपका बैक पल्ला उठा के को कटिंग करते हैं दोस्तों, जब नीचे हम बैठेंगे ना, जैसे हम बैठते वक्त हिप फैलती है तो हमारी ये घेरा एडजस्ट होता है। इसी तरीके से हमारा बैक वाला जो बैक वाला जो हिस्सा उठा होता है ना, वो हिस्सा हमारा एडजस्ट रहता है। नहीं तो अगर बराबर से काट दोगे तो हिस्सा नीचे आ जाएगा, जो कि बहुत अनकंफर्टेबल लगता है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करी है, और मैंने अपने जब बुटीक पे काम करता था तो तभी मेरे को पता था ये चीज़ें क्या होती हैं। इसके ऊपर अच्छी तरह रिसर्च करने के बाद ही दोस्तों मैं ये वीडियो लेके आया हूँ, ताकि आपकी जो प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व हो जाए। और ये चीज़ आप करके देखना, ठीक है, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले तो आपको समझना है पैंट कहते किसे, जो मैं आपको समझा चुका हूँ। उसके बाद कस्टमर को आपको समझाओ, अगर आपके कस्टमर की दिक्कत आती है तो आप कस्टमर को समझाओ, अगर आप खुद बनाना चाहते हो तो आपको ये चीज़ समझनी है। लेकिन अगर आपको कोई मतलब नहीं है, आपको चाहिए पैंट ऐसी कि नीचे बैठ जाओ कंफर्टेबल है, ऊपर बैठ जाओ तो काम से कोई मतलब नहीं है, तो दोस्तों वो एक तरीके का पजामा होता है जिसे हम पंजाबी पजामे का नाम दे रखा है हमने, और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा वीडियो हमने बनाई है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको जो है काफ़ी बढ़िया लगी होंगी, आपको समझ में भी आया होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। और साथ ही में दोस्तों हम इसी तरीके से अपनी ऑनलाइन क्लासेस की भी जो है ट्रेनिंग देते हैं। जैसे कि हम इस तरीके से अभी एक्सप्लेन कर रहे हैं ना आपके सामने, ये चीज़ मैं आपको कॉल पे समझा देता हूँ। तो जो लोग घर बैठे काम सीखना चाहते हैं ना, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज करना और लिखना कि हमें काम सीखना है ऑनलाइन, आप इसका फीस बता दीजिए, कितने मंथ का कोर्स है, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे जानकारी दोस्तों मैं इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ें भी ना हमारी जो है चेंज होती रहती हैं, ठीक है। कभी मान लो ऑफर आ जाता है, कभी कुछ, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, यहाँ पे आप पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और ये देखिए जैसे कि हमारे पे हमने पैटर्न्स को कटिंग करा, अब इसको आप कपड़े पे रखो डायरेक्ट कटिंग कर लो। तो इसी तरीके से हमारे ब्राउन कलर का एक पेपर है जिस पे हम पेपर पैटर्न्स भी सेल करते हैं, जिसकी मदद से आप कोई भी पैंट, प्लाजो, कमीज, ब्लाउज बना सकते हो। तो अगर आपको ये भी परचेस करना है तो इसी नंबर पर मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.